हेलो फ्रेंड्स, स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल Apna Target Gov Job में। चैनल को नहीं किया है सब्सक्राइब तो कर लीजिए, सब्सक्राइब और बेल आइकन के बटन को दबा लीजिए ताकि आपको हर न्यू नोटिफिकेशन आसानी से मिल सके। फिलहाल हम बात करें न्यू वैकेंसी के बारे में, तो आपकी CPRI में वैकेंसी आ चुकी है। इसमें क्या-क्या मांगा है क्या-क्या नहीं वो हम आपको बता देते हैं। तो जो बात करें CPRI क्या है, तो CPRI Central Power Research Institute, ठीक है। तो ये आपकी जो है इसमें जो टेक्नीशियन और असिस्टेंट एंड एमटीएस के पद पर जो है भर्ती आ चुकी है। तो इसमें टोटल पोस्ट की बात करें तो आपके पैंसठ जो है टोटल पोस्ट हैं और जो आपके फॉर्म स्टार्ट होंगे वो एक नवंबर से होंगे और जो आपकी लास्ट डेट होगी वो होगी इक्कीस नवंबर, ठीक है। तो इसमें क्या क्या है आपको बता दें, जो एज लिमिट की बात करें आपकी, तो आपकी इंजीनियरिंग ऑफिसर ग्रेड फर्स्ट के लिए अट्ठारह से तीस साल के बीच में होनी चाहिए और साइंटिफिक इंजीनियर असिस्टेंट के लिए अट्ठारह से पैंतीस साल, ठीक है। और टेक्नीशियन के अट्ठारह से अट्ठाईस, असिस्टेंट ग्रेड सेकंड के अट्ठारह से तीस, एमटीएस ग्रेड वन की वॉचमैन की अठारह से पैंतालीस। में सैलरी की बात करें तो आप सैलरी देख सकते हैं आपकी जो है एमटीएस के लिए आपकी अट्ठारह हज़ार से छप्पन हज़ार के बीच में, ठीक है। इंजीनियर की चौवालीस से एक लाख बयालीस हज़ार के बीच में, तो आप नॉर्मली अपना जो है सैलरी चेक कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद बात करें एप्लीकेशन फीस की, तो आपका इंजीनियरिंग के ग्रेड फर्स्ट के लिए हज़ार रुपये है, साइंटिफिक इंजीनियरिंग असिस्टेंट के लिए हज़ार रुपये है, टेक्नीशियन ग्रेड फर्स्ट के लिए पाँच सौ है और असिस्टेंट ग्रेड सेकंड के लिए पाँच सौ। और जो एमटीएस वॉचमैन में आपकी कोई भी फीस नहीं है, ठीक है। और आपका विकलांग एस सी एस टी इनके लिए किसी में फीस नहीं है, आप नॉर्मल फ्री अप्लाई कर सकते हैं। E W S O B C general के लिए आपकी जो है जो फीस दी हुई है। उसके बाद वैकेंसी की बात करें तो आपकी इंजीनियर ऑफिसर के लिए बीस वैकेंसी है और साइंटिफिक इंजीनियरिंग के लिए सात है, टेक्नीशियन ग्रेड फर्स्ट के लिए पंद्रह, असिस्टेंट ग्रेड सेकंड के लिए सोलह, एमटीएस ग्रेड वॉचमैन के लिए सात वैकेंसी है, ठीक है। तो टोटल मिला के आपकी वैकेंसी है सिक्सटी फाइव वैकेंसी। तो उसके बाद बात करें आपकी क्वालिफिकेशन, तो आपका जो है इंजीनियरिंग ग्रेड फर्स्ट के लिए आपकी क्वालिफिकेशन फर्स्ट क्लास आपकी बी बीटेक होनी चाहिए, इलेक्ट्रिकल इलेक्ट्रिशियल इलेक्ट्रिकल और आपका electronic engineering, electronics communication engineering, तो आपके पास कोई भी डिप्लोमा होना चाहिए। और आपका जो तो आप जो है गेट, गेट जी ए टी में दो हज़ार इक्कीस में आप जो है होने चाहिए, वो आपके लिए ज़रूरी है, ठीक है। या आपने दो हज़ार बाईस में अप्लाई किया है गेट, तो आप फॉर्म जो है फिल कर सकते हैं। साइंटिफिक असिस्टेंट की बात करें तो आपकी जो है आप फर्स्ट क्लास आपकी बीएससी इन केमिस्ट्री से होनी चाहिए, ठीक है। उसके बाद इंजीनियरिंग की आप जो है अपनी पोस्ट अपने आप चेक कर सकते हैं। टेक्नीशियन ग्रेड फर्स्ट के लिए आईटीआई इलेक्ट्रीशियन से आपकी होना जरूरी है। ग्रेड सेकंड के लिए असिस्टेंट ग्रेड सेकंड है बीए बीएससी बीकॉम, ठीक है। इन आपकी फर्स्ट क्लास होनी चाहिए और आपकी टाइपिंग होनी चाहिए तीस वर्ड प्रति मिनट की जो इंग्लिश में।
उसके बाद आपका जो है थ्री ईयर का जो है पोस्ट डिग्री और वर्क एक्सपीरियंस, ठीक है। तो इसमें आपको तीन साल का वर्क एक्सपीरियंस होना अत्यावश्यक है। एमटीएस की बात करें तो आपको इसमें एक्स सर्विसमैन, ठीक है, नेवी आर्मी एयरफोर्स वाले जो है टेंथ पास भर सकते हैं। उसके बाद बात करें आपकी जो है सिलेक्शन प्रोसेस की, तो सिलेक्शन प्रोसेस देख सकते हैं, इसमें आपकी जो है गेट के आधार पर मेरिट लगेगी। उसके बाद आपका जो है रैंकिंग वाइज आपका जो है अब सिलेक्शन हो जाएगा। और आप अपना साइंटिफिक की देख सकते हैं, टेक्नीशियन की देख सकते हैं, तो सारी जो है इनमें आप देख सकते हैं। थोड़ी देर के लिए आप यहाँ पे अपना क्रेडिट रोकने के बाद आप चेक कर लेंगे कि आपका क्या क्या मांगा है, क्या क्या नहीं, ठीक है। M T S grade first watchman में आपका जो है आपका जो है टेस्ट है, उसका टेस्ट क्वालिफाई करने के बाद सीधा आपका इसमें फिजिकल टेस्ट होगा, ठीक है। तो आपका इसमें आप एम सी क्यू टेस्ट होगा, ठीक है, कंप्यूटर बेस्ड होगा। उसके बाद आपका पी ई टी होगा, उसके बाद आपका जो है ज्वाइनिंग है, ठीक है।